नमस्ते ओम शांति, आप सब श्रोताओं को आपको स्वागत है आपके ही यूट्यूब चैनल पर। और इस चैनल पर जो लोग अभी तक आ नहीं पाए हैं और जो कि इसको इंस्टाग्राम पर या फेसबुक पर सुन रहे हैं, आप बिल्कुल इस लिंक पर जाकर के वहाँ पे कनेक्ट हो सकते हैं सारी प्लेलिस्ट के साथ में, जहाँ पर आप डाइट, योगासन्स, डिप्रेशन, रिलेशनशिप्स के बारे में और साथ साथ खान पान के बारे में क्या सही क्या गलत है सब कुछ जान सकते हैं। तो आगे बढ़ें आज के ईश्वरीय वरदान में कि परमात्मा पिता हमसे किस प्रकार के कर्म करवाना चाहते हैं और हम कर्म करें तो क्या सोच करके करें। तो देखें आज के दो सौ चौंतीसवें दिन के वरदान में बाबा कहते क्या हैं। बाबा कहते हैं मास्टर त्रिकालदर्शी बन। पिछली बार भी हमने इसके बारे में सुना था, त्रिकालदर्शी तीनों कालों को जान करके कर्म करना। बन, हर कर्म युक्ति युक्त करने वाले, युक्ति मतलब कि तरीके से करने वाले, कर्म बंधन मुक्त भवा। क्यों क्या में नहीं फंसे ताकि हम उससे कैसे बचें, उसके लिए परमात्मा क्या समझाते हैं देखें जरा। जो भी संकल्प, बोल व कर्म करते हो, संकल्प भी एक कर्म है परमात्मा के अनुसार, एक बीज है जिससे कि बोल उत्पन्न होते हैं और फिर कर्म भी होते हैं हाथ पैर से या कर्मेंद्रियों से होते हैं। चाहे आप आंखों से किसी को गुस्सा दिखाएं वो भी कर्म है, मुख से कुछ बोलें वो भी कर्म है, कुछ अच्छा बुरा सुने वो भी कर्म है, हाथ पैर से तो कर्म होती हैं। वह मास्टर त्रिकालदर्शी बनकर करो तो कोई भी कर्म व्यर्थ व अनर्थ नहीं हो सकता। जैसे कि हमने लास्ट टाइम भी हमने बोला था कि कोई भी कर्म करते समय अगर हम ये सोचें कि मेरे को फ़ायदा हो जाए, इस समय मैं कर लूँ, मेरे को इस समय एक एस्केप रूट मतलब कि एक तरीका मिल जाए कि मैं बच जाऊँ, औरों का जो हो मुझे नहीं उससे फिक्र है, कोई लेना देना नहीं, अगर वो सोच के कर्म करते हैं तो उसका फल हमें मिलता ही मिलता है। और वो भी हमने कितना बोला था, दस से बीस गुना, और अगर सौ लोगों तक वो बात फैल जाए तो सौ गुना हो जाता है कि सौ लोगों की बददुआएं मिलती हैं। सौ लोग अगर कहें कैसा कैरेक्टर है, कैसा इंसान है ये, इसको इतनी समझ नहीं थी, तो वो दुआ है कि बददुआ, सोचिएगा ज़रा। फिर बाबा कहते हैं नहीं हो सकता। त्रिकालदर्शी अर्थात साक्षीपन की स्थिति में स्थित होकर, साक्षी मतलब ये नहीं कि आप बिल्कुल कर्म कर रहे हो और उसके बाद में आपने कर्म किया और आपको उससे कुछ लेना देना नहीं है, नहीं, हर एक कर्म के रिस्पॉन्सिबल तो हम हैं, लेकिन वो कर्म करते समय किसी की ऊंच नीच की बात आई, सपोज किसी ने बोला कि ऐसे नहीं करना चाहिए, ऐसे करना चाहिए, <clears throat> उसमें अगर आपको अहंकार आ गया, उसमें अगर आपको ईर्ष्या आ गई, घृणा आ गई, नफरत आ गई, तो फिर वो कर्म त्रिकालदर्शी होकर के नहीं है, क्योंकि उस काल में, उस प्रेजेंट काल में आपके अंदर वो नेगेटिव संकल्प आए जिसका कि फल कैसा होगा, अवगुण के द्वारा किया हुआ कर्म या नेगेटिव एनर्जी के द्वारा किया हुआ कर्म वो आगे जाकर के भी और नेगेटिव हो जाएगा। तो परमात्मा कहते हैं कि इसलिए सोच करके वो कर्म करो प्रेजेंट में, वर्तमान में। फिर बाबा कहते हैं <clears throat> साक्षीपन की स्थिति में स्थित होकर कर्मों की गुह्य गति को जानकर इन कर्मेंद्रियों द्वारा कर्म करवाओ।
अगर आप मुख से चिल्ला चिल्ला के बोलते हैं तो आपको या तो गले की प्रॉब्लम है ना, या तो किसी किसी को तो अगर बहुत समय तक अगर ऐसे है तो किसी को थ्रोट कैंसर भी हो जाता है। अगर आप आँखों से औरों के अंदर बुराइयाँ देखें, साइकोलॉजिकल है, वाइब्रेशन से भी रिलेटेड है, तो आपकी आँखों में प्रॉब्लम हो सकती है। यस, अगर आप हाथ पैर से गलत कर्म करते हैं तो हाथों में, पैरों में आपको दर्द हो सकता है। किसी को मारना पीटना, हाथ पैर में दर्द होगा ही होगा आपको वापस, क्योंकि वो दस गुना होकर के आएगा। फिर परमात्मा कहते हैं कि गुह्य गति को जानकर इन कर्मेंद्रियों द्वारा कर्म कराओ तो कभी भी कर्म के बंधन में नहीं बंधेंगे। शरीर से जो कर्म किया होता है वो हमारे चक्रों में, जैसे कि हम जानते हैं कि सात चक्र होते हैं, लेकिन हाथों में भी चक्र होते हैं, पैरों में भी चक्र होते हैं, हमारे जो सूक्ष्म चक्र होते हैं उनके अंदर रजिस्टर हो जाता है। और वो जो एनर्जी रजिस्टर होती है, अगर वो पॉजिटिव है तो आत्मा आराम से शरीर छोड़ सकती है। अगर वो नेगेटिव एनर्जी है तो आत्मा को शरीर छोड़ना मुश्किल होता है, क्योंकि ये ये चक्र ही आपके खींचते हैं, आत्मा को निकलने नहीं देते। पैरों से गलत कर्म किए, हाथों से गलत कर्म किए, तो आपने इन हाथों को पाँच तत्वों के बने हुए इस हाथ को इस्तेमाल किया बुरे कर्म करने के लिए, तो लास्ट में जब शरीर छोड़ना पड़ता है तो ये हाथ ही खींचते हैं, हाथ निकलने नहीं देते, क्योंकि आपने गर्म गलत कर्म किया। आपको फिर से जन्म लेना पड़ता है सुधारने के लिए उन कर्मों को। तो परमात्मा कहते हैं इसलिए कर्म के बंधन में नहीं बंधेंगे। हर कर्म करते कर्म बंधन मुक्त कर्मातीत स्थिति का अनुभव करते रहेंगे। जो भी कर्म करेंगे उसमें कर्म के बंधन में नहीं फंसेंगे हम। बंधन में फंसने का मतलब क्या है? जब आपने अवगुण इस्तेमाल करे, मुख से कुछ गलत बोला, तो आप इस कर्मेंद्रिय के बंधन में फंस गए। जिसको बोला उसने बददुआएं दी, उसके साथ भी फंस गए। अब आपको यही कर्मेंद्रिय इस्तेमाल करनी पड़ेगी उसको समझाने में, उसको फुसलाने में, मिलाने में। तो परमात्मा कहते हैं कि यहाँ अगर संकल्प, बोल, कर्म अगर एक लाइन में है तो फिर आपके जो कर्म होते हैं वो आपको बंधन में नहीं फंसाते, प्रोवाइडेड कि वो आपके गुणों के द्वारा किए जा रहे हैं। लेकिन अवगुण के द्वारा किए जा रहे हैं, संकल्प में भी प्रॉब्लम, मुख से तो हुई प्रॉब्लम, आपने ये कर्म इंद्रिय भी गलत इस्तेमाल करी, हाथ पैर से भी किया, तो बंधन हो जाता है। आपको फिर से दस गुना आपको किसी को मनाना पड़ता है, बीस गुना किसी को समझाना पड़ता है कि नहीं है? तो वो क्या हो गया, वो बंधन हो गया, आप फंस गए उसमें। किसी को फुसलाना, किसी को मनाना, किसी को सॉरी बोलना, दस बारी बोलना पड़ता है ताकि वो इंसान माने। वो बंधन है, वो आपको हैवी कर देता है, आपको बहुत समय तक उलझा के रखता है उन चीज़ों में, उन संकल्पों में पूरे दिन भर। ये बंधनों से बचने के लिए परमात्मा कहते हैं कि तीनों कालों को देख करके सोचो, बोलो और करो, ताकि आप हैवीनेस में, भारीपन में ना हो पूरे दिन। तो अगर आपके पास में कुछ अनुभव है, अगर आपने कुछ ऐसे एक्सपीरियंस किए हैं वो बंधनों के बारे में, तो आप शेयर कर सकते हैं नीचे कमेंट्स में, और औरों के साथ भी अगर आपको लगता है किसी को ये हेल्प हो सकता है तो उसके साथ भी ये शेयर करें वीडियो वरदानों की। आपका दिन शुभ हो, आप सुखी रहें। ओम शांति।